Hello everyone, welcome to MS Study Guru. स्वागत है आप सबका दोबारा से मेरे इस चैनल पर। सो, आज हम बात करने वाले हैं जीरो टू हीरो की, यानी कि अगर आप फ्रेशर हैं बिल्कुल और नेट का एग्ज़ाम की तैयारी करने जा रहे हैं तो क्या करना है, कैसे करना है, क्या क्या आपके स्टेप्स होने चाहिए, इन सब चीज़ों के बारे में बात करेंगे कि कैसे आप जीरो से हीरो बने, यानी कि एक बिल्कुल फ्रेशर से अपना जेआरएफ क्लियर करें विद मैक्सिमम परसेंटाइल स्कोर, अच्छी खासी परसेंटाइल स्कोर से। सो let's see, अगर आप नए आए हैं तो आप MS Study Guru की ऐप डाउनलोड करेंगे, आपको अलग अलग तरह के इस पे कोर्सेज जो है वो, ये बेस्ट सेलिंग बुक्स हैं मेरी जो मार्केट में चल रही हैं, पेपर वन पेपर टू, इनका भी मैं जिक्र करूंगी अभी। सो Telegram का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। ये हमारे कुछ कोर्सेज हैं, इन सब पर दिवाली ऑफर चल रहा है, ठीक है। तो दिवाली ऑफर इन सब कोर्सेज पर चल रहा है, आप ऐप डाउनलोड करके देख सकते हैं। सो let's see, आज हम जैसे बात करने वाले हैं जीरो टू हीरो, यानी कि you are fresher, आप एकदम फ्रेशर हैं एंड कहाँ से तैयार तैयारी शुरू करनी है, कहाँ से स्टार्ट करना है, सब चीज़ों के बारे में, और कहाँ कैसे आपको एकदम मुहारत हासिल करनी है उस चीज़ में। तो let's see, जब मैंने अपना नेट एग्ज़ाम की प्रिपरेशन स्टार्ट की थी, मैं भी, आप जो फ्रेशर्स बच्चे हैं एकदम अभी अभी मास्टर्स भी नहीं कंप्लीट हुआ, मैं भी आपकी तरह ही थी, कुछ नहीं पता था क्या कैसे करना है, कैसे शुरू करना है। और नेट के एग्ज़ाम का पता भी हमको तब लगा था जब हम मास्टर्स में दाखिल हुए थे, यानी कि बैचलर तक हमको पता ही नहीं था कि ये कोई एग्ज़ाम ऐसा होता है। मास्टर्स में पता चला था कि अच्छा अगर हमको असिस्टेंट प्रोफेसर बनना है तो हमको Ugc NET exam में क्रैक करना पड़ेगा। We know nothing about that exam जब तक हम पहले दूसरे सेमेस्टर में थे, तीसरे सेमेस्टर में इस एग्ज़ाम के बारे में चीज़ें पता लगनी शुरू हुई तो हम अपना प्रिपरेशन स्टार्ट करने लगे। तो let's see, सबसे पहले ना एक चीज़ आपको बताऊंगी, जो कुछ हमारे कॉलेजेस हैं इंडिया में आ, या कुछ ऐसे यूनिवर्सिटीज़ हैं जहाँ पे आप पढ़ लेते हैं, मास्टर्स कर लेते हैं, बट उसके बावजूद भी ना जो बेस हमारा बनना चाहिए चीज़ों का वो बन नहीं पाता है ना। तो बहुत सारे स्टूडेंट्स मेरे पास आते हैं, बोलते हैं मैम हमने इकोनॉमिक्स में मास्टर्स किया हुआ है बट हमारे बेसिक कंसेप्ट्स इतने अच्छे से क्लियर नहीं है। नेट के एग्जाम का जो क्वेश्चन पेपर, नेट में एक जो क्वेश्चन पेपर आता है एग्जाम में, उनके हम क्वेश्चंस हल नहीं कर पाते, सारे तो कोई भी नहीं कर पाता, मतलब कुछ भी क्वेश्चंस उसमें से हल नहीं कर पा रहे हम, because हमारे बेसिक कंसेप्ट्स क्लियर नहीं है। हमने मास्टर्स कर लिया, अच्छे नंबरों से कर लिया। तो ये कहीं ना कहीं एक हमारा थोड़ा ना एजुकेशन सिस्टम में भी फॉल्ट है कि बहुत सारे, सभी नहीं ऐसे होते, कुछ कॉलेजेस ऐसे रहते हैं, कुछ यूनिवर्सिटीज़ ऐसी रहती हैं कि जिनसे पास आउट होने के बावजूद भी हमारा बेसिक ही नहीं क्लियर होता, हमको पता ही नहीं होता इकोनॉमिक्स के concepts, relationships, ideas, facts, diagrams, equations नहीं पता होता हमको, हालांकि हम अच्छे नंबरों से क्लियर करके आए हैं, ठीक है ना। क्योंकि वो जो हमारा एग्जामिनेशन पैटर्न है, जो ढंग होता है एग्जाम का, वो होता है सब्जेक्टिव, हमको लिख कर आना है। आपको एक क्वेश्चन आ गया, उस क्वेश्चन के बारे में आप जो भी जानते हैं सारा लिखकर छः सात शीट्स भर आते हैं और आपको उसमें नंबर मिल जाते हैं।
ये पैटर्न होता है। वो जो सब्जेक्टिव वाला पैटर्न होता है वो ठीक से आपका इवेल्युएशन नहीं कर पाता कि आपको कंसेप्ट क्लियर भी है नहीं, क्योंकि आप जो भी उस चीज़ के बारे में जानते हैं, अगर शीट्स भर आएंगे तो examiner will give you marks, but उसके बाद अचानक से कंपटीशन में आ गए, यहाँ पर तो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, कंसेप्ट नहीं क्लियर तो एग्जाम नहीं क्लियर कर पाएंगे। इसमें तो ऐसा कुछ है ही नहीं कि जितना आप उसके बारे में जानते हैं बस लिख कर आ जाओ, पेज शीटें भर के आ जाओ। कई बच्चों को बड़ी अच्छी मतलब एक स्किल होती है एग्जाम में शीटें भर के आने की, बड़े बच्चों में होती है। और आ, बहुत सारे स्टूडेंट्स जब अपने मास्टर्स के एग्जाम में इतने मतलब इस स्किल के साथ ही टॉप करते हैं कि अच्छी अच्छी इतनी इतनी शीट्स भराओ, एक मैटर लिखाओ बस उस चीज़ के बारे में। अब जो चेकर है उसने एक एक लाइन तो पढ़ने बैठना नहीं है, देखेगा सब छः शीटें भरी हुई है, चलो इसको नंबर दे दो, स्किल होती है ये। तो द अब नेट के एग्जाम में तो ऐसा कुछ है नहीं, इसमें बेसिक आइडिया है, your concept should be clear. तो आपको क्या करना क्या है, अब ध्यान से देखिए। सबसे पहले कुछ स्टूडेंट्स जिनको लगता है कि भाई हाँ हम अच्छे कॉलेज यूनिवर्सिटी से पढ़ के आए हैं और हमारे बेसिक क्लियर हैं, मास्टर्स में हमको हमारी टीचर्स ने अच्छा पढ़ाया हुआ है और हमारा बेस क्लियर है, ऐसे बच्चे जो हैं उनको I will not suggest कि दोबारा से वो सारा डिटेल्ड पढ़ने लगे, बल्कि बल्कि बुक्स लेकर बैठ जाएं, माइक्रो की अलग मैक्रो की अलग, और दोबारा मैं उनको सुजेस्ट ये नहीं करूँगी। जो बच्चे ऐसे हैं जिनको लगता है कि नहीं हम मास्टर्स में जस्ट जैसे तैसे कर आए हैं बट हमारे अब बेसिक क्लियर नहीं है कुछ भी, हम नेट के पीवाई क्यू अगर पकड़ पर कर देखें तो कुछ भी उसमें हमको नहीं आता है ना, जो ऐसे बच्चे उनको मैं रिकमेंड करूँगी कि आपको दोबारा से एक बार सारे यूनिट वाइज बल्कि बुक्स पढ़नी है, माइक्रो की अलग पढ़ लो, मैक्रो की अलग पढ़ लो, मतलब पढ़ लो एक बार, गो थ्रू हो जाओ उन चीज़ों से। बुक लिस्ट पर अलग वीडियो है, अगर आपको पूरी पूरी बुक्स पढ़ी देखिए बेसिकली जो हमारा माइक्रो इकोनॉमिक्स होता है उसके लिए एच एल आहूजा अच्छा है, कुटोसियंस की बुक अच्छी है। जो मैक्रो इकोनॉमिक्स है उसमें एच एल आहूजा अच्छी है, बहुत बुक अच्छी है। ग्रोथ एंड डेवलपमेंट के लिए आपकी एम एल झिंगन अच्छी बुक है, है ना। इकोनोमेट्रिक्स के लिए मुझे कुटोसियंस की बुक ज़्यादा अच्छी लगती है as compare to Gujarati. And जो आपका मैथमेटिकल है उसमें आप कोई भी mathematics for students of economics ऐसी करके बुक ले सकते हैं, ठीक है। सो, जो आपका होता है एनवायरमेंटल इकोनॉमिक्स उसके लिए स्पेसिफिक बुक अगर कुछ कोई भी नहीं है टॉपिक वाइज उसे पढ़ सकते हैं, है ना। तो मेन यही बुक्स है जिनका मैंने जिक्र किया, आप इन बुक्स का हेल्प ले सकते हैं। इंडियन इकॉनमी के लिए मिश्रा पूरी अच्छी है, या फिर अगर आपको ऐसा मतलब कुछ इशू है नहीं दोबारा से बुक लेनी, तो जो बुक्स आपने अपने मास्टर्स में पढ़ी है ना, हर एक कॉलेज में अलग अलग बुक रिकमेंड की जाती है अलग अलग सब्जेक्ट के लिए, कि कोई कॉलेज में माइक्रो के लिए ये लगा देते हैं, कोई सी कॉलेज में कोई, है ना। तो अगर आपको वो पास वो मास्टर्स वाली बुक है, आप उनको ही एक बार गो थ्रू कर लीजिए, जो बच्चे बेसिक नहीं जान रहे हैं, ठीक है, उनको ही एक बार गो थ्रू कर लीजिए जो भी आपकी मास्टर्स वाली बुक्स है।
एक बार आइडिया मिल जाएगा आपको, सिलेबस में चीज़ें समझ आ जाएंगी। आप एक हफ्ता एक एक बुक को लगा के अपना टारगेट फिक्स कर सकते हैं कि एक हफ्ता मुझे माइक्रो वाली बुक को लगाना है, एक हफ्ता जब मैक्रो जब भी फ्री हुए बुक लेकर बैठ गए और उसमें से चीज़ें पढ़ते गए और हाईलाइट करते गए उन चीज़ों को, या इट डिपेंड्स ऑन यू कि आप अलग से वहाँ से नोट्स बनाना चाहते हैं कि नहीं, ठीक है, ऐसा कर लो। बट जो बच्चे बेसिक जानते हैं उनको है कि हमने अच्छी कॉलेज यूनिवर्सिटी में पढ़ा, बेसिक चीज़ें हमको क्लियर है, हमको थोड़ा आगे जा बढ़ना है, तो उन स्टूडेंट्स को अब क्या करना है, दोनों के लिए तरीके बताऊंगी। देखिए पहले तो ना कुछ दो तीन चीज़ें यहाँ पे अपने दिमाग में रखिए। जो आपका एग्ज़ाम का सिलेबस होता है, नेट के एग्ज़ाम का, MS Study Guru app पर सिलेबस पड़ा हुआ है, आप वहाँ पे जाके देख सकते हैं। Paper one, paper two, free of cost, free study material वाले बॉक्स में आपको मिल जाएगा सिलेबस। दूसरी चीज़ होती है पी वाई क्यूज। अब आपको इन दोनों का संतुलन बना के चलना है, इन दोनों का बैलेंस बना के चलना है, इन कैसा बना के चलना है। देखिए बच्चे फ्रेशर्स असल में गलती करते क्या हैं, वो पकड़ते हैं नेट का सिलेबस, चलो प्रिंट आउट निकलवा लिया, अब सिलेबस के हर एक टॉपिक पर बराबर का एफर्ट्स लगाने लग जाते हैं। जितना एफर्ट कंज्यूमर बिहेवियर पर लगाया उतना ही एफर्ट मैंने सेंट्रल लिमिट थ्योरम पर लगा दिया, जितना एफर्ट मैंने इस टॉपिक पर लगाया सेम उतना ही, मतलब हर यूनिट के हर टॉपिक पर बराबर एफर्ट आपको नहीं लगाना। तो अगर आप बराबर एफर्ट लगा रहे हो तो दिस इज योर मिस्टेक, ठीक है। तो ये एक चीज़ पॉइंट मेरा दिमाग में रखना, आपका एजुकेटर का काम ही यही होता है बेसिकली कि उसे आपको बताना होता है कि किस पर्टिकुलर टॉपिक पर हमको एफर्ट ज़्यादा लगाने हैं, किस पर्टिकुलर टॉपिक को वी कैन लीव, किस पर्टिकुलर टॉपिक पर थोड़ा थोड़ा ऊपर से भी पढ़े तो काम चलेगा, है ना। यही एजुकेटर का बेसिकली काम है, आपको ये चीज़ें समझाना, ठीक है। सो एक मिनट, ये क्या हो गया। सो, ये चीज़ एक सिलेबस की आपको पता होनी चाहिए। ये कैसे पता चलेगी? पी वाई क्यूज से पता चलेगी। अगर आप पी वाई क्यूज देखें पिछले दो तीन चार सालों के, तो उससे आपको ये चीज़ें समझ में आ जाएंगी कि कौन से टॉपिक्स एनटीए के फेवरेट हैं, कौन से चीज़ों से वो डिटेल्ड पूछ रहे हैं। अभी जो लेटेस्ट मार्च एंड जून वाला पेपर एनालिसिस करेंगे तो आपके लिए बहुत हेल्पफुल रहेगा, ठीक है, ये चीज़। अच्छा, अब एक चीज़ और यहाँ पे बता रही हूँ तरीका। अब कुछ बच्चे बोलते हैं कि जैसे आ, मैंने कहा कि जो बच्चे समझते हैं कि हमारे बेसिक क्लियर है, दोबारा से बुक्स वगैरह उठाने की हमको ज़रूरत नहीं है मास्टर्स वाली, वो बच्चे क्या करेंगे, वो <coughs> पी वाई क्यूज़ पकड़ेंगे, पी वाई क्यूज़ पकड़ेंगे और पी वाई क्यूज़ से जैसे मान लो मेरा पहला पी वाई क्यू है मार्केट स्ट्रक्चर पर कुछ है, कॉपी पेन पकड़िए, मार्केट स्ट्रक्चर के जितने भी उसके बारे में आप चीज़ें इधर उधर से पढ़ी हैं आपने, एजुकेटर से पढ़ी हैं या बुक से पढ़ी, कहीं से भी पढ़ी हैं, उसके नोट्स बना लीजिए। फिर मान लो जो दूसरा टॉपिक आपको आया हुआ है वो गेम थ्योरी से आया हुआ है, so the things about game theory, game theory, dominant strategy, Nash equilibrium कैसे निकालते हैं, सैडल पॉइंट, है ना, नोट्स बना लीजिए। तो उनको ऐसे कर लेना है, उनको पी वाई क्यू से अपने नोट्स बना लेने हैं जो बच्चे बुक्स दोबारा से सारी पढ़ना नहीं चाहते।
ठीक है, पी वाई क्यूज़ के ज़रिए अपने नोट्स बनाइए, the thing will be settle. अच्छा, अब दोबारा से मैं यहाँ पे आऊँगी। सबसे बेस्ट ऑप्शन आपके पास ये है कि जो भी बच्चे फ्रेशर्स हैं, ज़ीरो वाले बच्चे, यानी कि अभी कोई एक्सपीरियंस नहीं है नेट के एग्ज़ाम का, तो हीरो बनना चाहते हैं, तो आप डिटेल्ड कोर्स ले सकते हैं। ये वाला डिटेल्ड कोर्स, एक मिनट, ये इसमें सिर्फ कॉम्बो वाला लगा हुआ है, ये दिसंबर और जून वाला कॉम्बो है, अकेला जून वाला भी है मेरी ऐप पर, ठीक है। जो सिर्फ जून वाला, यानी कि जो सिर्फ जून बीस सौ चौबीस वाला कोर्स है, ये सस्ता है, ये इतना महंगा नहीं है, ठीक है। तो ये वाला आप ले सकते हैं। अब ये वाला जो कोर्स है ना, एक मिनट, ये वाला जो कोर्स है ना, जो सिर्फ जून वाला है, आपको ऐप पे नज़र आ जाएगा, सिर्फ जो जून वाला कोर्स है ना, उसमें हम पूरा डिटेल करने वाले हैं, यानी कि उसमें आपको कोई बुक पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, उसमें आपको कुछ भी ऐसा नहीं है कि मतलब बल्कि चीज़ें लेकर बैठ जाएं, है ना, सर पर तेल लगा के और टारगेट बना के मोटी मोटी बुक्स पढ़ने लग जाए, मतलब ऐसी चीज़ उसमें आपको ज़रूरत पड़ेगी नहीं। अगर आप जून बीस सौ चौबीस वाला कोर्स ले लेते हैं तो उसमें मैं आपको बुक्स से ही करवाने वाली हूँ चीज़ें, है ना, तो उसमें आपको वो ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप सिंपली ये चीज़ लेकर अपनी टेंशन ख़त्म कर सकते हैं। जो फ्रेशर स्टूडेंट है, ये कोर्स मैंने उन्हीं के लिए चलाया जो जानते नहीं हैं चीज़ें। और उसमें हम मैथमेटिक्स का एन सी ई आर टी वाला पोर्शन भी कवर करेंगे, ठीक है। तो ये स्पेशली उनके लिए कोर्स, ये आपका एक साल की वैलिडिटी वाला कोर्स है। इसकी क्लासेस दिसंबर के फर्स्ट वीक से शुरू हो जाएंगी। I will suggest कि दिवाली पे ऑफर्स वगैरह अच्छे चल रहे हैं, आप अभी ले लीजिए उसे। दिसंबर के फर्स्ट वीक में इसकी क्लासेस शुरू होंगी और आपके जून वाले एग्जाम से पहले इसका सिलेबस पूरा ख़त्म होगा। इसमें previous year questions with explanations भी मिलेंगे एंड, अ, जो सिलेबस है वो भी मिलेगा। और सिलेबस में जैसे मैंने आपको पहले कहा, किसको कितनी वेटेज देनी है, किसको कितना वेटेज देनी, किसको छोड़ सकते हैं, किसको सिलेबस के अलावा भी हमको करना है, ये सब चीज़ें इसमें आपको रेलिवेंसी से समझ में आएंगी, क्योंकि जो फ्रेशर्स होते हैं उनका मिस्टेक ही यही रहता है, ब्लाइंडली सिलेबस को फॉलो करते हैं। अब सिलेबस के अलावा भी बड़े टॉपिक्स हैं आपको जो पूछे जाते हैं, इकोनोमेट्रिक्स में ना, माइक्रो में बड़े यूनिट है जिनमें मेंशन ही नहीं है वो चीज़ें, एग्जाम में हर बार आती हैं और उनसे डिटेल्ड क्वेश्चन पूछता है एनटीए, सिलेबस में नहीं है कहीं, दिखेंगे नहीं सिलेबस में। फ्रेशर को क्या पता कि ये पूछता है एनटीए, हमको ये भी करना नहीं पता चलेगा उसे, है ना। तो this is a biggest mistake that freshers do. तो ये कर सकते हैं आप। अच्छा, जो मेरी बुक्स है ना, अ, पेपर वन पेपर टू की, वो रिवीजन पर्पस के लिए है, वो उन स्टूडेंट्स के लिए हैं जो बच्चे समझते हैं कि हमारा बेसिक क्लियर है, यानी कि हमने मास्टर्स में अच्छा अपना कंसेप्ट क्लियर किया हुआ है, ठीक है, वो बच्चे ये चीज़ ले सकते हैं, ये चीज़। तो नोट्स बनाने की बजाय ये बुक हेल्पफुल होगी कि आपको अपने अलग से नोट्स नहीं बनाने पड़ेंगे, बने बनाए नोट्स मेरे ले लीजिए, ठीक है, ये नोट्स ही हैं, तो इससे रिवीजन में आपका हंड्रेड परसेंट हेल्प होगा, आपके सारे सिलेबस की अच्छी खासी रिवीजन हो जाएगी। और आप सक्सेस स्टोरीज खोल के देख लीजिए, हर बच्चे ने बोला कि मैम हमने एग्ज़ाम निकाला तो उसमें आपकी बुक का रोल बहुत था।
तो ये पेपर टू की है और ये पेपर वन की है इंग्लिश मीडियम वाली। इसमें सारे आपको पी वाई क्यूज मिलेंगे, सब कुछ देखो भी मैंने कुछ छोड़ा ही नहीं है आपके लिए कि आपके करने के लिए, आपको बनी बनाई बुक पी वाई क्यूज एक्सप्लेनेशन से दे रही हूँ, नोट्स बने बनाए हैं और पेपर वन के भी बनी बनाई नोट्स की बुक है, सब कुछ आपको मिल रहा है, ठीक है, that depends on you. So ये चीज़ है बेसिकली मेरे आज कहने का जो कंक्लूजन था, जो समरी थी, एक मिनट, हाँ, तो बेसिकली जो मेरा आज कहने का, कहने की समरी थी वो ये थी कि आपको ब्लाइंडली सिलेबस पर रिलाई नहीं करना, ठीक है। आपको सिलेबस के अलावा जो मैं जैसे मैंने समझाया ऐसे इस तरह से अपनी चीज़ें क्लियर करनी। एक क्रोनोलॉजी देख लीजिए फ्रेशर्स बच्चे जो हैं, सबसे पहले तो जैसे मैंने कहा अगर आपके बिल्कुल ही कंसेप्ट्स नहीं क्लियर है, you don't know the things, है ना, कुछ भी नहीं पता, तो आप टेक्स्ट बुक्स का सहारा ले सकते हैं, टेक्स्ट बुक्स का सहारा ले सकते हैं, ठीक है। That is, this is optional, ये आप पर डिपेंड है कि आप कितना जानते हैं। फिर यूजीसी का सिलेबस खोलिए, सिलेबस खोलिए और जो भी सिलेबस में चीज़ें हैं करने वाली, जो आपको करनी है रेलिवेंसी के अकॉर्डिंग, जैसे मैं आपको कोर्स में करवाऊंगी वो हमको करनी है। इसके बाद पी वाई क्यूज भी, पी वाई क्यूज एंड नोट्स, खुद के नोट्स, टेस्ट सीरीज ज्वाइन करनी है और ये जो आपने नोट्स बनाए हैं इनका रिवीजन, ये सारे पॉइंट्स इंपॉर्टेंट हैं आपके लिए। तो जो मेरा जून वाला कोर्स है ना, उसमें आपको सिलेबस रेलिवेंसी के अकॉर्डिंग करवाया जाएगा, जिसमें जहाँ पे टेक्स्ट बुक की ज़रूरत है वो चीज़ मैं टेक्स्ट बुक से करवाऊंगी, जहाँ पे मुझे लगता है ये मैं अपनी बुक से, तो वो मैं अपनी बुक से करवाऊंगी। पी वाई क्यू सारे मिलेंगे, डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन, नोट्स, नोट्स जो मैं स्लाइड्स पर समझाऊंगी वो आपको मिलेंगे, आप सेपरेट नोट्स के लिए मेरी बुक ले सकते हैं। टेस्ट सीरीज भी एप्लीकेशन पे अवेलेबल है और रिवीजन, रिवीजन कोर्स फिलहाल हमारा दिसंबर वाला चल रहा है, दिसंबर वाला रिवीजन कोर्स ही चल रहा है, उसमें आपका रिवीजन ही हो रहा है, बच्चों ने कॉम्बो लिया हुआ है इसीलिए। तो ये रिवीजन जो है, जब आपको नोट्स मिल जाएंगे, पी वाई क्यूज मिल जाएंगे, तो ऑटोमेटिकली रिवीजन तो आप पर है भाई, मतलब उस चीज़ को याद कैसे रखना है, दिमाग में कैसे डालना है, वो चीज़ आप खुद करें, ठीक है। रिवीजन का एक बेस्ट वे बताती हूँ, एक दिन में जो भी आपने पढ़ा है, अगले दिन जिस टाइम पर उठते हैं सुबह, उससे एक घंटा आधा घंटा पहले उठ जाइए और जो भी आपने पढ़ा, पिछले दिन पढ़ा था उस सारे के नोट्स जो भी आपने बनाए हुए हैं उसको सुबह उठकर आधा पौना घंटा लगाकर अपने दिमाग में दोहराइए। दूसरी चीज़, आप दिन में कोई काम कर रहे हैं, ट्रैवल कर रहे हैं, कहीं आ जा रहे हैं, जिसमें आपका फिजिकल एक्टिविटी हो रहा है, ब्रेन नहीं काम कर रहा, फिजिकल एक्टिविटी हो रहा है, उस टाइम अपने दिमाग में चीज़ों को दोहराइए कि हमने कल की क्लास में क्या क्या पढ़ा था।
अपने दिमाग से क्वेश्चन पूछिए, अच्छा ओलिगोपोली के बैटन के मॉडल में क्या होता है, इस प्रॉफिट कर्व्स क्या होते हैं, दिमाग से क्वेश्चन पूछिए एंड आंसर दैट क्वेश्चन। कहीं पर गड़बड़ा रहे हैं, आंसर नहीं दिया जा रहा, देन देखिए बुक खोल कर कि ये गलती मैंने, अब उस टाइम वो गलती होगी, एग्जाम में दोबारा नहीं आप करेंगे, ठीक है। This is the best way to revise, fine. तो यही चीज़ें हैं जो मुझे आज का इस वीडियो में होपफुली आपके वीडियो ये काम आई होगी, हेल्प मिली होगी आपको, इससे अच्छा लगा है तो दूसरों के साथ भी शेयर करिएगा। Thank you.